हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न पत्र देखने जा रहे हैं जो कि कक्षा सात गणित का है, वार्षिक परीक्षा 2023 का स्टूडेंट जो आपकी होने वाली परीक्षा है उसका पेपर है स्टूडेंट्स। कम से कम मैं दावे से कह सकता हूँ, कम से कम स्टूडेंट्स पेपर करने के बाद आपको 80 प्रतिशत से अधिक अंक आपको प्राप्त होंगे स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स ये दावे के साथ कह सकता हूँ। तो स्टूडेंट्स ये आपको बहुत ही अच्छी तरीके से आपको करके जाना है। ये सभी प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट पेपर से लिखे गए हैं, तो स्टूडेंट डायरेक्ट प्रश्न पत्र नहीं डाल सकते, इसलिए हम लिख के आपको बता रहे हैं स्टूडेंट्स, ताकि आप अच्छे से अच्छे मार्क्स अपने एग्ज़ाम में सिक्योर कर पाओ या फिर ला पाओ। तो स्टूडेंट्स जो भी आपकी परीक्षाएं होने वाली हैं आर के एम एस बी की तरफ से या फिर सी सी वाले की तरफ से, तो कक्षा सात दो हज़ार तेईस की ये गणित का पेपर हम सॉल्व करेंगे जो एस सी मार्क्स का है। तो स्टूडेंट देखिए पहला प्रश्न, एक घन के कितने कोण होते हैं स्टूडेंट? हमें सबको पता है एक घन के कितने कोने होते हैं स्टूडेंट। देखिए आपको गिन के बताता हूँ स्टूडेंट्स में, ताकि कंफ्यूज नहीं हो। ये घन है, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, ब आठ कोण होते हैं। अगले देखिए, ऐसे त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएं समान होती है स्टूडेंट्स, ऐसा त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएं समान होती है उसे समबाहु त्रिभुज कहते हैं, जिसकी तीनों भुजाएं समान होती है, ब हो जाएगा। एक त्रिभुज के कितने शीर्ष होते हैं स्टूडेंट्स? तीन शीर्ष होते हैं, एक दो और तीन। अगला, संगत कोण में यदि एक कोण 110 का है, संगत कोण क्या होता है? देखिए ये वाला कोण या फिर ये वाला कोण किसके बराबर होगा? इसके बराबर होगा। ये वाला कोण इसके बराबर होगा। ये क्या होते हैं स्टूडेंट? संगत कोण होते हैं। ये समांतर रेखाओं के बीच में बनने वाले कोण होते हैं, संगत कोण होते हैं स्टूडेंट्स। तो इसका क्या हो जाएगा? 110 का है तो दूसरा भी 110 का होगा, द उत्तर हो जाएगा। किसी वर्ग का परिमाप, अगर परिमाप वर्ग है स्टूडेंट्स, परिमाप दे रखा है 48, तो उस वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा स्टूडेंट्स? 48 है, चारों भुजाएं समान होती है, मतलब कि चार एक्स, चार एक्स बराबर अड़तालीस है, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा स्टूडेंट्स? बारह हो जाएगा। आ, हमारा सॉरी ये हमारा क्या आ जाएगा स्टूडेंट? परिमाप से पहले हम क्या निकालेंगे? भुजा निकालेंगे, तो जो आ जाएगी बारह। अब हमें निकालना है क्षेत्रफल, पूछ रहा है स्टूडेंट, क्षेत्रफल क्या होता है वर्ग का? भुजा का, भुजा की घात दो, मतलब कि भुजा गुना भुजा, बारह गुना बारह कितना हो जाता है? एक चौवालीस। तो स्टूडेंट बहत्तर हो जाएगा हमारा एक चौवालीस। अगला देखिए, चार पी माइनस दो बराबर सोलह है, पी का मान दो उधर जाएगा प्लस में हो जाएगा बारह, सोलह प्लस दो अट्ठारह, तो पी बराबर क्या हो जाएगा? अट्ठारह बट्टे चार, दो से काटेंगे नौ बट्टा दो, और उत्तर हो जाएगा। सही विकल्प के साथ मिलान करेंगे स्टूडेंट्स। देखिए परिमाप, वर्ग का परिमाप अभी हमने सुना था, चार गुना भुजा होता है स्टूडेंट्स वर्ग का परिमाप।
वृत्त का क्षेत्रफल, वृत्त इस प्रकार से होता है, वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, पाई आर की घात दो। आयत का परिमाप, आयत इस प्रकार से होता है, आमने सामने वाली भुजाएँ बराबर होती हैं। तो स्टूडेंट दो गुना लंबाई गुना लंबाई प्लस चौड़ाई। अगला देखिए, भुजा गुना भुजा क्या होता है, वर्ग का क्षेत्रफल होता है। वर्ग का क्षेत्रफल हमें देख लिए दोबारा आ गया, देखिए भुजा गुना भुजा। आयत का क्षेत्रफल होता है लंबाई गुना चौड़ाई। रिक्त स्थानों की पूर्ति करेंगे स्टूडेंट। समकोण के सामने वाली भुजा को क्या कहते हैं? कर्ण कहते हैं। एक समकोण होता है, उसके सामने वाली भुजा वो जो होती है उसको कर्ण कहते हैं। ये आधार होता है, ये ऊंचाई होती है। अगला देखिए स्टूडेंट्स, प्रतिशत का अर्थ होता है प्रत्येक सौ पर, प्रतिशत आ जाएगा यहाँ पे। तीसरा प्रश्न है स्टूडेंट्स, चर और अचरों से क्या बनता है स्टूडेंट्स? हमेशा चर और अचरों से बीजीय व्यंजक बनते हैं, तो बीजीय व्यंजक उत्तर होगा इसका। अगला देखिए, सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत अवयव भी कैसे होते हैं स्टूडेंट? सर्वांगसम होते हैं, तो सर्वांगसम उत्तर आएगा इसमें। अगला है, जिस कोण पर वस्तु घूमती है उसे कौन सा कोण कहते हैं? घूर्णन कोण कहते हैं स्टूडेंट्स, घूर्णन उत्तर होगा इसका। अगला है, शंकु में कितने पृष्ठ होते हैं स्टूडेंट? दो होते हैं शंकु में पृष्ठ, एक तो पूरा ये वाला और एक नीचे वाला। अगला देखिए स्टूडेंट्स, वर्ग, आयत, वृत्त आदि कैसी हैं? द्विमीय आकृति हैं ये, द्विमीय आकृति है मतलब कि टू डायमेंशनल। आठवां देखिए, किसी संख्या को दस से गुना करने पर इकाई के स्थान पर हमेशा शून्य प्राप्त होता है। दो का गुना दस से कीजिए, बीस अंक बीस प्राप्त होगा, जीरो आया इकाई पे, हमेशा जीरो प्राप्त होगा दस से गुना करने पर। अब हमें बताना है स्टूडेंट सत्य सत्य, बिल्कुल ध्यान से सुनेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। आपको एग्जाम पेपर आएगा तो पता लग जाएगा स्टूडेंट्स में कितने प्रश्न आए हैं आपके पास सामने। त्रिभुज की दो भुजाओं की माप का योग तीसरी भुजा की माप से बड़ा होता है, बिल्कुल सत्य है। जो त्रिभुज होता है स्टूडेंट्स की दो भुजाओं को प्लस करेंगे तीसरी भुजा से हमेशा क्या होता है स्टूडेंट्स, बड़ा होता है। दो समांतर भुजाओं के बीच में बीच की दूरी प्रत्येक स्थान पर सदैव बराबर होती है। देखिए समांतर रेखाएँ हैं तो हमेशा दूरी हर पॉइंट पर क्या होगी, समान होगी, सही है। तीन पॉइंट जीरो तीन प्लस जीरो पॉइंट जीरो वन एक छः बराबर जीरो पॉइंट तीन पॉइंट जीरो एक नौ, गलत है। एक दंड आलेख में दंडों की चौड़ाई असमान हो सकती है, गलत। हमेशा दंड आलेख बनाते हैं स्टूडेंट्स तो उनकी चौड़ाई हमेशा समान होती है। अगला है, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है, बिल्कुल सत्य है। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। अब निम्न के उत्तर देने हैं कोई चार स्टूडेंट्स, चार पॉइंट बयालीस पॉइंट आठ बट्टा जीरो पॉइंट जीरो दो क्या हो जाएगा हमारा, देखिए इस प्रकार से करेंगे, इधर से हटाया एक जीरो लगेगा, इधर से दो जीरो लगेगा, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा। तो यहाँ पे क्या बचेगा हम स्टूडेंट्स, चार दो आठ जीरो बट्टा दो, क्या आ जाएगा ये इकतालीस सौ चालीस। अगला देखिए तीन बट्टा पाँच भाग एक बट्टा दो है, भाग है गुना में परिवर्तित हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, तीन बट्टे पाँच गुना दो बट्टा एक, छः बट्टा पाँच उत्तर आएगा। अगला दो पॉइंट सात गुना चार दस पॉइंट आठ होता है, वाई प्लस चार बराबर सोलह है, चार इधर चला जाएगा माइनस में चला जाएगा, वाई बराबर सोलह माइनस चार मतलब कि बारह, एक सौ चौंसठ का पचास प्रतिशत, एक सौ चौंसठ गुना पचास बट्टा सौ, अगर प्रतिशत लिखा हुआ है पर एक बट्टे में हम सौ लिख देंगे स्टूडेंट्स, सॉल्व करेंगे बयासी उत्तर आएगा। पच्चीस सौ का बीस प्रतिशत, पच्चीस सौ गुना बीस बट्टा सौ, सॉल्व करेंगे पाँच सौ उत्तर आएगा। आठ वाई बराबर छत्तीस है, वाई बराबर हो जाएगा छत्तीस बट्टा आठ मतलब कि पैंतालीस। अगला है दो वाई प्लस पाँच बट्टा दो सैंतीस बट्टा दो होता है, तो स्टूडेंट्स ये इधर चला जाएगा माइनस में आ जाएगा, बत्तीस बट्टा दो बचेगा, दो गुना दो चार, बत्तीस बट्टा चार मतलब कि आठ। अगला है देखिए प्रश्न नंबर ग्यारह, एक प्रयोगशाला में छः विद्यार्थियों के लिए तीन कंप्यूटर होने चाहिए, तो बताइए चौबीस विद्यार्थियों के लिए कितने कंप्यूटर की आवश्यकता होगी स्टूडेंट्स। पहले एक विद्यार्थी के लिए निकाल लेंगे हम, छः के लिए तीन, तो एक के लिए तीन बट्टा छः, अब चौबीस के लिए चौबीस से गुना कर दीजिए, जितना ही पूछेगा उससे गुना कर दीजिए, आपको उत्तर आ जाएगा हमेशा। पहले एक के लिए निकालिए और उसको जितने की आवश्यकता बोल रहा है प्रश्न अनुसार उससे गुना कर दीजिए, तो तीन बट्टा छः गुना चौबीस बारह कंप्यूटर आ जाएगा स्टूडेंट्स। ठीक है, अगला देखिए तीस मीटर भुजा वाले एक वर्गाकार बगीचे की परिमाप से लगा भीतर की ओर एक मीटर चौड़ा पथ बना हुआ है। तो स्टूडेंट देखिए तीस मीटर भुजा का एक परिमाप है, उसमें एक मीटर भीतर की ओर एक, एक मीटर चौड़ा क्या है स्टूडेंट्स, ये परिपथ बना हुआ है, ये परिपथ है। तो हमें ज्ञात करना है पथ का क्षेत्रफल। तो पहले तो हम पथ का क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे, उसके लिए क्या करना होगा, बड़े क्षेत्रफल में छोटे को माइनस कर देंगे। अगला देखिए क्या बोल रहा है, चालीस रुपये प्रति दर की दर से अगर बगीचे के शेष भाग पर घास लगाएँ, इसमें अगर घास लगाएँगे स्टूडेंट्स तो उसका व्यय निकालना है, तो इसके क्षेत्रफल को हम चालीस से भाग कर देंगे, गुना कर देंगे। तो पहले पथ का क्षेत्रफल निकालते हैं स्टूडेंट्स। पथ का क्षेत्रफल बड़े में छोटे को माइनस करना है, तो पूर्ण बगीचे का क्षेत्रफल वर्ग है स्टूडेंट्स, ये वर्गाकार खेत है, तो भुजा गुना भुजा क्या हो जाएगा, क्षेत्रफल हो जाएगा। तो तीस गुना तीस नौ सौ, और एक मीटर छोटा कर दिया दोनों तरफ से तो उनतीस गुना उनतीस आठ सौ इकतालीस, कितना बना उनसठ मीटर स्क्वायर। तो हमारे पथ का क्षेत्रफल क्या आया, उनसठ मीटर स्क्वायर। अब हमें स्टूडेंट्स इसमें मैं निकालना भूल गए, मैं निकाल देता हूँ। चालीस रुपये की प्रति दर से अगर हम बीच वाले हिस्से में घास उगाते हैं, ये तो पर, ये तो पथ है पक्का, बीच में घास उगाएँगे स्टूडेंट बचे हुए भाग में, तो इसका क्षेत्रफल क्या आया हमारे पास छोटे वाले का आठ सौ इकतालीस, तो आठ सौ इकतालीस गुना चालीस कर देंगे, जितना उत्तर आएगा उतना हमारा, उतने रुपए हमारे व्यय होंगे। मतलब कि देखिए जीरो आ जाएगा, चार गुना एक चार, जी जीरो हमने पहले लिख दिया है, फिर चार चौक सोलह, छः हासिल की एक, आठ चौक बत्तीस और एक तैंतीस, कितना व्यय हुआ हमारा स्टूडेंट्स तैंतीस हज़ार छः सौ चालीस रुपये। अगला देखिए, एक नगर में तीस प्रतिशत महिलाएँ हैं और चालीस प्रतिशत पुरुष हैं, तो शेष बच्चे हैं, तो बच्चों का प्रतिशत ज्ञात करना है स्टूडेंट्स। तेरहवां प्रश्न है ये हमारा। तो स्टूडेंट देखिए, एक नगर में तीस तो महिलाएँ हो गई, पुरुष है चालीस, तो देखिए कुल प्रतिशत है सौ, सौ में से इन दोनों को घटा देंगे, चालीस प्लस तीस हुआ सत्तर, सौ में सत्तर गए, तीस प्रतिशत उत्तर आया। अगला है, इक्कीस मीटर व्यास वाले एक वृत्ताकार बगीचे के चारों ओर माली बाड़ लगाना चाहता है। एक वृत्ताकार क्या है स्टूडेंट्स, बगीचा है, वृत्ताकार मतलब गोल बगीचा, उसके चारों ओर उसे बाड़ लगानी है, मतलब कि बाउंड्री बनवानी है या फिर कुछ और लगाना है ताकि कोई भी उसमें ना घुस पाए। तो खरीदे जाने वाले आवश्यक रस्से की लंबाई ज्ञात करनी है स्टूडेंट्स। वह दो पूरे चक्कर की बाड़ लगाना चाहता है, दो पूरे चक्कर मतलब कि दो बार, एक और दो, और चार रुपये प्रति मीटर की दर से उसका रस्से की व्यय ज्ञात करनी है स्टूडेंट्स। सबसे पहले वृत्ताकार बगीचे की त्रिज्या निकालेंगे, इक्कीस बट्टा दो हो जाएगी, क्योंकि हमें क्या दे रखा है, व्यास दे रखा है, व्यास बट्टा दो त्रिज्या आ जाती है दस पॉइंट पाँच। अब परिधि निकाल लेंगे क्योंकि हम परिधि ज्ञात करनी है स्टूडेंट्स। परिधि आ जाएगी हमारी दो पाई आर से छियासठ मीटर। तो उसे क्या है स्टूडेंट्स, छियासठ मीटर रस्से की जरूरत पड़ेगी, लेकिन उसे दो पूरे चक्कर की आवश्यकता है, दो पूरे चक्कर लगाना चाहता है वह रस्से से, तो छियासठ गुना दो कर देंगे, एक सौ बत्तीस मीटर रस्से की आवश्यकता होगी। और एक मीटर की मूल्य की राशि है हमारी चार रुपये, तो चार गुना एक सौ बत्तीस कर देंगे, चार सौ अट्ठाईस रुपये हमारा उत्तर आ जाएगा। तो स्टूडेंट्स इस प्रकार से हमारा संपूर्ण पेपर था, जिसमें चौदह प्रश्न हैं स्टूडेंट्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट पेपर है, आप लोगों के लिए बिल्कुल डिटेल में सॉल्व किया है एक एक चीज़ को। आपको स्टूडेंट इस प्रकार से सब आपको सॉल्व करना है, आपको बिल्कुल भी नंबर नहीं कटेंगे। और भी हमारे हमने बहुत सारे पेपर अपलोड कर दिए हैं और भी हम करेंगे स्टूडेंट्स, आप लोगों के लिए मेहनत कर रहे हैं, ला रहे हैं पेपर हर जगह से और बना रहे हैं ताकि कोई बाद में परेशानी ना हो आपको भी हमको भी। तो स्टूडेंट्स इसी प्रकार से आपको ये पेपर हमने सॉल्व कराया है। अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों को भी बताएं चैनल के बारे में ताकि हमारे सब्सक्रिप्शन थोड़े से और बढ़े। तो जुड़ रहिए चैनल के साथ। धन्यवाद।